नमस्कार, आदाब, प्रणाम, स्वागत है आप सभी का बिहार अड्डा में। कैसे हो आप सभी? आशा करती हूँ सभी लोग अच्छे होंगे और हमारी आज की क्लास के लिए तैयार होंगे, जिसमें हम फिर से लेकर के आए हैं अच्छे अच्छे प्रश्न। तो एक बार सभी लोग सेशन को शेयर कर दो, सेशन को लाइक ज़रूर कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर ज़रूर कर दो अगर अभी तक नहीं किया है तो। हम लोग शुरू करेंगे आज के हमारे प्रश्न, जिसमें हम फिर से करेंगे अच्छे अच्छे क्वेश्चंस का अभ्यास और फिर से करेंगे हम अपनी चीज़ों को रिवाइव। तो जल्दी से एक बार सेशन को शेयर कर दो सब लोग। Good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon सब लोग। जल्दी से जल्दी से आ जाओ, फटाफट से एक बार शेयर कर दो, जल्दी जल्दी आ जाओ सब लोग। राधे कृष्ण जी, जय माता दी, राधे राधे, नमस्कारम। चलिए शुरू कर लें हम लोग क्लास। बहुत बढ़िया। अच्छा, सबको सर्दी लग रही है। हाँ, सर्दी लग रही है क्योंकि यहाँ सर्दी हो रही है, है ना, क्योंकि यहाँ सर्दी हो रही है इसलिए सबको सर्दी लग रही है। खैर कोई बात नहीं, हम उस पर नहीं आते हैं, हम सीधा आते हैं अपनी चीज़ों पर जो कि हमें आज करनी है। प्रश्नों पर आते हैं सीधा, बहुत ज़्यादा बातचीत ना करते हुए। आ, नमस्कार नमस्कार, गुड आफ्टरनून। अभी तक अगर किसी ने नहीं किया है ऐप को डाउनलोड तो जल्दी से पहले ऐप को डाउनलोड कर लो और इस ऐप पर दिए गए सब्जेक्ट वाइज क्विज में से अपने जो भी आपको कमज़ोर विषय लगता है उस कमज़ोर विषय के प्रश्नों को करना शुरू कर दो, है ना, काफ़ी लाभ मिलेगा। डेली क्विज लगाया करो सब लोग, कम से कम एक डेली क्विज तो लगा ही लिया करो। बाकी सब्जेक्ट में जो जनरल सब्जेक्ट है वहाँ फ़ायदा मिलेगा। करंट अफेयर्स मौका मिले कभी कभी पढ़ लिया करो, दो चार रोज़ में एक दो बार तो पढ़ ही सकते हो, ऐसे घूमते फिरते भी, ठीक है ना। चलो तो ये हो गया। अगर अभी तक किसी ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई वो भी कर लो, क्योंकि इसी चैनल पर आपकी तीन बजे भी क्लास होती है और इसी चैनल पर आपको शाम को सात बजे भी क्लास मिलती है। और आज तो फिर से चर, चर्चा करने वाली हूँ मैं ई एम आर एस के विषय में, शाम को सात बजकर पचपन मिनट पर लगभग, ठीक है, शाम को लगभग सात बजकर पचपन मिनट पर परिचर्चा करूंगी मैं आपसे ई एम आर एस के विषय में, तो आप लोग जुड़े रहिएगा, है ना। नमस्ते जी, गुड आफ्टरनून। चलिए हाँ, शुरू कर लेते हैं हमारे आज के प्रश्न जो कि एसटेट और बीपीएससी दोनों के लिए होते हैं, जिसमें हम ढेर सारे अच्छे अच्छे क्वेश्चंस करते हैं रोज़ाना, आज भी करेंगे। बस यही है कि आप लोग जल्दी से एक बार आ जाइए फटाफट से, देर करोगे तो आप ही लोगों का नुकसान है।
शुरुआत कर लेते हैं पहले प्रश्न से। कह रहा है सूरदास ने किस राग की रचना की? प्रश्न कह रहा है सूरदास ने किस राग की रचना की? सूर मल्हार की, सूर सागर की, या फिर सुर सिंगार की, या फिर इनमें से कोई नहीं, या एक से अधिक? क्या होगा उत्तर, जल्दी से बताओ। कौन सा राग है जिसकी रचना सूरदास ने की? जल्दी से बताओ। बता दूंगी जी, बता दूंगी, EMRS की वैकेंसी के बारे में भी बता दूंगी, ठीक है। हाँ, यूनिवर्सिटीज़ के बारे में भी चर्चा करेंगे, करेंगे करेंगे करेंगे, ठीक है, करेंगे वो चर्चा भी। किस राग की रचना की सूरदास ने? बताओ जल्दी से, क्या हो जाएगा उत्तर, जल्दी से बताओ। किस राग की रचना की सूरदास ने? जल्दी जल्दी उत्तर दो सब लोग, उत्तर सभी लोग दिया करो, मज़ा नहीं आता फिर अगर आप लोग आधे आधे बालक उत्तर देते हैं, आधे बालक उत्तर ही नहीं देते हैं, ये सोचकर कि हमारा गलत हो जाएगा, फिर तो हो गया बस। फिर तो कैसे तुम लोग अभ्यास करोगे? अभ्यास करने के लिए अभ्यास करना ज़रूरी होता है ना, तो करोगे तभी तो होगा। क्या हो जाएगा सही उत्तर? सूर मल्हार। क्या होगा सही उत्तर? ये सूरदास जी द्वारा रचित है, ठीक है, सूरदास जी द्वारा रचित। अच्छा, कोई सूरदास जी का वास्तविक नाम बताएगा मुझे क्या था? सूरदास जी का वास्तविक नाम क्या था? कौन बताएगा मुझे इनका वास्तविक नाम? कोई बता सकता है इनका वास्तविक नाम मुझे? किसी को पता हो तो। सूरदास जी का वास्तविक नाम अगर किसी को पता हो तो बताना, ठीक है। चलो अगला प्रश्न, रागमाला ग्रंथ की रचना किसने की? रागमाला ग्रंथ है, उसकी रचना किसने की? पुंडरीक विट्ठल ने, रामामात्य ने, ये रामामात्य है, राम मात्य नहीं है, रामामात्य है। अमीर खुसरो ने, इनमें से कोई नहीं या फिर एक से अधिक। सात बजे बीपीएससी के लिए डेडिकेटेड क्लास चलती है, लेकिन वो फ़ायदा दोनों चीज़ें दोनों जगह पहुंचाएंगी आपको, ठीक है। मैं पहले ही बता दूं, हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। देखो सात बजे जो आपकी क्लास होती है वो ऐसे तो बीपीएससी के लिए होती है, लेकिन वो आप लोगों को stet में भी लाभ पहुंचाएगी। और जो तीन बजे आपकी क्लास होती है जो अभी चल रही है, वो होती तो stet के लिए है, लेकिन वो बीपीएससी में भी आपको लाभ पहुंचाएगी, ठीक है। तो दोनों की तैयारी कर रहे हो, दोनों में से किसी एक की तैयारी कर रहे हो, क्लासेस दोनों इंपॉर्टेंट हैं आप लोगों की। बताओ क्या हो जाएगा रागमाला ग्रंथ की रचना। देखो एक ग्रंथ है राग मंजरी, एक ग्रंथ है राग मंजरी, एक ग्रंथ है सद्राग चंद्रोदय, ठीक है, एक ग्रंथ है आपका सद्राग चंद्रोदय। ये जो ग्रंथ आप देख रहे हो ना, सद्राग चंद्रोदय या फिर रागमाला या फिर राग मंजरी, एक ही व्यक्ति ने लिखे हैं। किसने लिखे हैं बताओ? बिल्कुल ठीक बात, क्या हो जाएगा सही उत्तर? पुंडरीक विट्ठल। ठीक है, सही उत्तर होगा पुंडरीक विट्ठल। ठीक है, अगले प्रश्न का उत्तर दो। कह रहा है रामामात्य कृत स्वर मेल कलानिधि में कितने प्रकरण हैं? स्वर मेल कलानिधि, रामामात्य कौन थे पता है? मैंने आपको बताया था, राम इनका वास्तविक नाम था। अमात्य कहा जाता है मंत्री को। अमात्य किसे कहते हैं? मंत्री को, इसलिए इनका नाम पड़ गया रामामात्य। ये अमात्य थे, अमात्य मतलब मंत्री, महामंत्री को अमात्य कहा जाता है, है ना। इन्होंने ग्रंथ लिखा है स्वरमेल कलानिधि। कितने प्रकरण हैं उसमें? चार, पाँच, छः, सात, इनमें से कोई नहीं। क्या होगा सही उत्तर बताओ जल्दी से, क्या हो जाएगा जल्दी बताओ, कौन कौन सा हो जाएगा? ये देख रहे हो आप, स्वर, मेल, उपोद्घात, वीणा और राग, ये सभी प्रकरण हैं। क्या हैं ये सभी? कहीं अध्याय लिखा होता है, कहीं प्रकरण लिखा होता है। इन्होंने प्रकरण कहा है। पांच प्रकरण हैं इस पुस्तक के। कौन कौन से हो जाएंगे? स्वर प्रकरण है, राग प्रकरण है, मेल प्रकरण है, वीणा प्रकरण है, उपोद्घात प्रकरण प्रकरण है। इस लिहाजन पांच प्रकरण हो जाएंगे। तो सही उत्तर क्या होगा? बी सही उत्तर है। ठीक है, पांच प्रकरण है। ठीक है ना। चलो अगले प्रश्न का उत्तर। प्रश्न संख्या है आपकी चार। क्या कह रहा है? स्वर मेल कलानिधि में कुल कितने स्वरों का वर्णन किया गया है? कितने स्वर माने हैं रामामात्य ने? रामामात्य के स्वर कह लो, एक ही बात है। इनको कह सकते हैं हम लोग रामामात्य के स्वर। कितने स्वर माने हैं रामामात्य ने? तो बात तो वही होगी, रामामात्य के स्वर कह लो या कह लो स्वरमेल कलानिधि में कितने स्वर माने गए हैं। तो बारह हैं, चौदह हैं, उन्नीस हैं, इनमें से कोई नहीं या फिर एक से अधिक। क्या होगा जल्दी से बताओ, उत्तर दो फटाफट से सब लोग। क्या होगा?
क्या हो जाएगा उत्तर? जल्दी बताओ। स्वर मेल कलानिधि में कुल कितने स्वरों का वर्णन किया गया है? जल्दी बताओ कितने हो जाएंगे। देखो सात स्वर तो इन्होंने शुद्ध माने हैं, सात स्वर तो शुद्ध हो गए और सात हो गए विकृत। सात स्वर कैसे हो गए? विकृत हो गए। इस लिहाजन इन्होंने कुल स्वर कितने माने हैं? कुल स्वर माने हैं इन्होंने चौदह। कितने माने हैं इन्होंने कुल स्वर? चौदह माने हैं। ठीक है, तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? बी सही उत्तर होगा। ठीक है, बी सही उत्तर हो जाएगा। चौदह कुल स्वर माने हैं जिसमें कि सात शुद्ध हैं और सात आपके विकृत हैं। ठीक है, चलो अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। स्वर मेल कलानिधि में कितने थाटों का वर्णन किया गया है? स्वर मेल कलानिधि में कितने थाटों का वर्णन किया गया है? कितने थाट बताए गए हैं बताओ जल्दी से। बीस हैं, उन्नीस हैं, बाईस हैं, उनतीस हैं या इनमें से कोई नहीं? क्या होगा सही उत्तर बताओ, जल्दी से उत्तर दो। बीस, उन्नीस, बाईस या फिर उनतीस। क्या हो जाएगा सही उत्तर? कितने थाटों का वर्णन किया गया है स्वर मेल कलानिधि में? जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी उत्तर दो सब लोग। क्या हो जाएगा? कितने थाट बताए इन्होंने स्वर मेल कलानिधि में? जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ, जल्दी जल्दी उत्तर दो। देखो इन्होंने ना जन्य राग जो बताए हैं, तिरसठ जन्य राग बताए हैं। थाट कह लो, मेल कह लो, एक ही बात है। जितने भी थाट या मेल इन्होंने बताए हैं इनसे तिरसठ जन्य राग बताए हैं इन्होंने। तिरसठ जन्य रागों का विवरण देते हैं ये किसमें? स्वर मेल कलानिधि में। ठीक है, स्वर मेल कलानिधि जो इनका ग्रंथ है उसमें ये कहते हैं कि जितने थाट इन्होंने, जितने मेल इन्होंने बताए हैं उससे तिरसठ राग जनित हैं। कितने थाट हो जाएंगे? बीस। कितने थाट हो जाएंगे? बीस थाट इन्होंने बताए हैं। ठीक है, बीस थाटों का वर्णन ये करते हैं। अगले प्रश्न का उत्तर दो सब लोग। प्रश्न संख्या है आपकी छः। क्या कह रहा है? राग निर्णय ग्रंथ का नाम है राग निर्णय। इस ग्रंथ की रचना किसके द्वारा की गई? नाम बताना है आपको। राग निर्णय ग्रंथ की रचना किसके द्वारा की गई? पुंडरीक विट्ठल, रामामात्य, पंडित दामोदर, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। क्या होगा सही उत्तर बताओ, जल्दी से बताओ सब लोग क्या होगा? राग निर्णय ग्रंथ की रचना किसने की? जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ उत्तर क्या होगा?
सद्राग चंद्रोदय, रागमाला, है ना, राग मंजरी, राग मंजरी, राग निर्णय। ये जो ग्रंथ आप देख रहे हो ना, ये चारों ग्रंथ एक ही व्यक्ति के द्वारा रचित हैं। ठीक है, ये चारों ग्रंथ एक ही व्यक्ति के द्वारा रचित हैं। ये चार ग्रंथ इस व्यक्ति ने लिखे हैं, एक ही आदमी है, वो कौन? पुंडरीक विट्ठल। ठीक है, पुंडरीक विट्ठल जी के द्वारा रचित ग्रंथ हैं ये चारों। ठीक है, किसने लिखे हैं ये? पुंडरीक विट्ठल जी ने रचे हैं। ठीक है, पुंडरीक विट्ठल जी ने रचे हैं ये चारों ग्रंथ। अगले प्रश्न का उत्तर दो। प्रश्न संख्या है आपकी सात। इनमें से कौन से संगीतज्ञ जहांगीर के काल में थे? इनमें से कौन से संगीतज्ञ जहांगीर के काल में थे? विलास खां, छत्तर खां, परवेज खां, इनमें से कोई नहीं या एक से अधिक? बताओ जल्दी से। चार अलग अलग संगीतकारों का नाम दिया गया है, आपको बताना है कौन से संगीतकार जहांगीर के काल में रहे। बताओ जल्दी से उत्तर क्या हो जाएगा, जल्दी जल्दी उत्तर दो। भले ही उत्तर गलत हो जाएगा ना, तुम लोग घबराया मत करा करो, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा गलत होगा, इससे ज़्यादा क्या होगा, या तो सही होगा या तो गलत होगा। सही होगा तो समझ लेंगे कि प्रश्न का उत्तर पता था, और गलत होगा तो सीख जाएंगे, है कि नहीं? तो ये ज़रूरी है कि आप लोग थोड़ा सा इस पर ध्यान दो। ठीक है, चलो क्या हो जाएगा सही उत्तर, जल्दी से बताओ। इनमें से कौन से संगीतज्ञ जहांगीर के काल में थे? बताओ जल्दी क्या होगा उत्तर। ध्यान से उत्तर देना है, उत्तर देते समय सोचना है। क्या हो जाएगा सही उत्तर? बिल्कुल ठीक बात, ये सभी लोग, ये तीनों लोग जहांगीर के काल के संगीतज्ञ हैं। ठीक है, जहांगीर के काल के संगीतज्ञ हैं ये तीनों लोग। तो ये वाली बात याद रखनी कि सभी नाम परवेज खां, छत्तर खां और विलास खां, तीनों के तीनों जहांगीर के काल में रहे हैं। तो इसका उत्तर हो जाएगा एक से अधिक, मतलब सभी। ठीक है, अगले प्रश्न का उत्तर दो। संगीत दर्पण की रचना किस काल में हुई? ग्रंथ है संगीत दर्पण। पहले तो ये पता चले कि रचा किसने, फिर पता चले कि किस काल में। 1625, 1630, 1635, 1640 या इनमें से कोई नहीं। क्या होगा सही उत्तर बताओ जल्दी से, जल्दी से उत्तर दो, क्या हो जाएगा? जल्दी जल्दी बताओ सब लोग, उत्तर क्या होगा? संगीत दर्पण की रचना, जल्दी से बताओ।
किसने रचा ये ग्रंथ संगीत दर्पण? कौन बताएगा मुझे? नाम बताओ किसने रचा, बाकी तो सब एक तरफ, पहले नाम बताओ। हाँ सही बात, क्या हो जाएगा सही उत्तर? जल्दी से उत्तर दो सब लोग, क्या होगा? संगीत दर्पण किसने लिखा, जल्दी बताओ। बिल्कुल सही बात, 1625 में रचा गया ये ग्रंथ। कब रचा गया? 1625 में रचा गया। और किसने रचा? दामोदर पंडित ने रचा ये ग्रंथ संगीत दर्पण। किसने रचा? दामोदर पंडित ने रचा ये ग्रंथ। ठीक है, हाँ सही उत्तर ए हो जाएगा। अगले प्रश्न का उत्तर दो सब लोग। संगीत दर्पण में कितने अध्याय हैं? संगीत दर्पण में कितने अध्याय हैं? दो हैं, तीन हैं, चार हैं, पांच हैं, इनमें से कोई नहीं। बताओ जल्दी से उत्तर क्या होगा? संगीत दर्पण में कितने अध्याय हैं? जल्दी बताओ सब लोग। संगीत दर्पण ग्रंथ में कितने अध्याय हैं? क्या होगा सही उत्तर? जल्दी से बताओ। संगीत दर्पण ग्रंथ में कितने अध्याय हैं? क्या हो जाएगा सही उत्तर? बिल्कुल ठीक बात, दो अध्याय हैं। कितने अध्याय हैं? दो अध्याय हैं। आप लोग सोच रहे होंगे ये कैसे हो रहा है। स्वर अध्याय और राग अध्याय, केवल दो ही अध्याय हैं। पहले अध्याय का नाम है स्वर अध्याय और दूसरे अध्याय का नाम है राग अध्याय। ठीक है, केवल दो ही अध्याय हैं, स्वर अध्याय और राग अध्याय। ठीक है, तो सही उत्तर हो जाएगा ए। अगले प्रश्न का उत्तर दो। राग तत्व विबोध में कुल कितने स्वरों का वर्णन किया गया है? पहले तो मुझे बताओ राग तत्व विबोध के रचनाकार कौन है? कौन है इसके रचनाकार? फिर बताओ कितने स्वरों का वर्णन, बीस, उन्नीस, पंद्रह या बाईस? बताओ जल्दी से क्या होगा उत्तर। राग तत्व विबोध में कुल कितने स्वरों का वर्णन किया गया है? बताओ जल्दी से, जल्दी से उत्तर दो सब लोग, क्या हो जाएगा? जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी उत्तर दो सब लोग, क्या हो जाएगा? क्या हो जाएगा? जल्दी बताओ।
कितने बताए हैं? जल्दी जल्दी उत्तर दो सब लोग, क्या हो जाएगा? बिल्कुल ठीक बात, क्या हो जाएगा? उन्नीस सही उत्तर होगा, ठीक है। लेकिन एक बात मुझे आपसे पूछनी भी है और बतानी भी है। राग तत्व विबोध की बात हो रही है, श्रीनिवास इसके रचनाकार हैं। कौन है? श्रीनिवास, जिन्होंने वीणा के तारों पर स्वरों की स्थापना की है। लेकिन मुझे एक बात बताओ, मुझे एक बात बताओ कि राग विबोध ग्रंथ किसका है? राग विबोध ग्रंथ किसका है बताओ? राग विबोध ग्रंथ किसका है जल्दी से बताओ। राग विबोध ग्रंथ किसका है? तुम लोग भी सोचते होगे कि दीदी अचानक से कहाँ चले जाते हैं। नहीं, कहीं नहीं थी, यहीं एक सर खड़े थे अभी, तो कुछ बातचीत चल रही थी जो आप लोगों को नहीं सुनानी थी, आपसे छिपा के रखनी थी, है ना। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा, जल्दी जल्दी बताओ। राग विबोध के रचनाकार कौन है? राग विबोध के रचनाकार कौन है जल्दी बताओ। अभी साउंड आ रहा है, झूठ मूठ में ना कहो साउंड नहीं आ रहा है। सोमनाथ हैं। कौन है? सोमनाथ हैं राग विबोध के रचनाकार, ठीक है। कौन हो जाएंगे? सोमनाथ ने लिखी है राग विबोध। अब मुझे ये बताओ, सोमनाथ ने कितने मेल माने हैं? कोई बताएगा? कोई बताएगा सोमनाथ ने कितने मेल माने हैं? सोमनाथ जी ने कितने मेल माने हैं? कौन बताएगा बताओ? सोमनाथ जी ने कितने मेल माने हैं?
इन्होंने 22 तो माने हैं स्वर, जिसमें कि सात शुद्ध हो गए और पंद्रह आपके विकृत हो गए। ये विकृत हो गए और ये शुद्ध हो गए, ठीक है। और अगर मेल की बात करूं तो तेईस मेल माने हैं। कितने माने हैं? तेईस मेलों का वर्णन किया है इन्होंने, ठीक है। हाँ सोमनाथ जी, तेईस मेलों का वर्णन किया है और बाईस स्वरों का वर्णन किया है, ठीक है। चलो अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। क्या कह रहा है? अनूप संगीत विलास ग्रंथ की रचना किसने की? पुंडरीक, विट्ठल, सोमनाथ, भावभट्ट, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। बताओ जल्दी से क्या होगा, जल्दी जल्दी उत्तर दो सब लोग। क्या हो जाएगा उत्तर? अनूप संगीत विलास ग्रंथ की रचना, जल्दी से बताओ। कोशिश करूंगी कि आप लोगों को सोमवार को जो क्लास मिले उसमें मैं विभिन्न संगीतज्ञों के स्वर से संबंधित प्रश्न रखूं, है ना। बहुत सारे बच्चे परेशान रहते हैं, मेल, आ, स्वर, ये सब, इससे जुड़ा हुआ प्रश्न मैं रखूंगी इस बार, ठीक है। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा। अनूप संगीत विलास किसने लिखा है बताओ। देखो, अनूप संगीत विलास और अनूप संगीत रत्नाकर। और बताओ ग्रंथ और कौन सा है? अनूप संगीत रत्नाकर है, अनूप प्रकाश है, कौन सा है? अनूप प्रकाश है। ये सभी ग्रंथ किसने लिखे हैं? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा उत्तर। भाव भट्ट हो जाएगा। क्या होगा उत्तर? भाव भट्ट, ठीक है, भाव भट्ट सही उत्तर होगा। ये सारे ग्रंथ उन्हीं के लिखे हुए हैं, ठीक है। चलो अगले प्रश्न का उत्तर दो। प्रश्न संख्या है बारह। संगीत कल्पद्रुम की रचना कब हुई, किसने की? और 1840, 1835, 1842, 1852, इनमें से कोई नहीं। संगीत कल्पद्रुम, बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा, फटाफट से उत्तर दो, जल्दी से बताओ क्या होगा उत्तर। हाँ कराऊंगी कराऊंगी, चिंता ना करो, जल्दी से उत्तर दो सब लोग, क्या हो जाएगा जल्दी बताओ, जल्दी उत्तर दो सब लोग, क्या हो जाएगा? संगीत कल्पद्रुम, जल्दी से बताओ क्या होगा उत्तर।
बिल्कुल सही बात, 1842। क्या हो जाएगा? 1842। अभी एक बालक ने नाम भी बता दिया, किसने रची है ये? कृष्णानंद व्यास जी ने। किसने? कृष्णानंद व्यास जी ने लिखी है संगीत कल्पद्रुम। ठीक है, संगीत कल्पद्रुम जो रचना है वो कृष्णानंद व्यास जी की रचना है। ठीक है, अगले प्रश्न का उत्तर दो। प्रश्न संख्या है आपकी तेरह। A treatise on the music of Hindustan, इस पुस्तक के रचयिता सुरेंद्रनाथ टैगोर, कैप्टन विलियर्ड, सोमनाथ चटर्जी, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। क्या होगा उत्तर बताओ जल्दी से। कल तीन बजे नहीं होगी बालक, कल सुबह होगी आठ बजे। आठ बजे से आप लोगों की मैराथन है कल, ठीक है, पहले ही बता दूं कितने बजे से मैराथन है, आठ बजे से, भूलना नहीं है किसी को, ठीक है। आठ बजे से सुबह आप लोगों की मैराथन है। जल्दी बताओ क्या हो जाएगा। A treatise on the music of Hindustan, इस पुस्तक के रचयिता, जल्दी बताओ क्या होगा, फटाफट से उत्तर दो सब लोग, क्या होगा, जल्दी से उत्तर दो। 1834, सन 1834 में, जिनके बारे में चर्चा करते हैं आपके भातखंडे जी, सन 1834 में इन्होंने किताब लिखी है treatise on the music of Hindustan, captain Villiard ने। किसने लिखी? कैप्टन विलियर्ड ने। ठीक है, तो सही उत्तर हो जाएगा इसका बी। अगले प्रश्न का उत्तर दो। सांगीतिक रचना नाद विनोद किसने लिखी है? सुरेंद्रनाथ टैगोर, कैप्टन विलियर्ड, पन्नालाल गोस्वामी, कृष्णानंद व्यास, इनमें से कोई नहीं। बताओ जल्दी से क्या होगा उत्तर, जल्दी जल्दी उत्तर दो सब लोग। सांगीतिक रचना नाद विनोद, इसके रचनाकार कौन है, जल्दी बताओ क्या हो जाएगा। नाद विनोद किसने लिखी है, जल्दी से उत्तर दो। कृष्णानंद व्यास जी की तो हो गई है ना, कृष्णानंद व्यास जी की तो हो गई है, बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा, फटाफट से उत्तर दो सब लोग, क्या होगा। पन्नालाल गोस्वामी, क्या होगा सही उत्तर? पन्नालाल गोस्वामी जी ने लिखी है नाद विनोद। किसने लिखी है? पन्नालाल गोस्वामी जी ने नाद विनोद। ठीक है, नाद विनोद। अगले प्रश्न का उत्तर दो। प्रश्न संख्या है पंद्रह। सांगीतिक ग्रंथ गीत सूत्रधार, इसके रचनाकार कौन है? कृष्णाधन बनर्जी, कृष्णानंद व्यास, पन्नालाल गोस्वामी, इनमें से कोई नहीं, या फिर एक से अधिक। क्या होगा सही उत्तर बताओ। सांगीतिक ग्रंथ गीत सूत्रधार के रचनाकार कौन हैं, जल्दी से बताओ।
फटाफट उत्तर दो सब लोग, क्या होगा? गीत सूत्रधार के रचनाकार कौन हो जाएंगे? जल्दी जल्दी बताओ। कृष्णाधन बनर्जी, कृष्णानंद व्यास, पन्नालाल गोस्वामी, इनमें से कोई नहीं, या फिर एक से अधिक। क्या होगा सही उत्तर? गीत सूत्रधार कौन हो जाएंगे? बिल्कुल सही बात, कृष्णाधन बनर्जी। क्या होगा सही उत्तर? इसका सही उत्तर ए होगा। क्या होगा सही उत्तर? ए सही उत्तर होगा। ठीक है, अगले प्रश्न का उत्तर दो। कह रहा है मुआदनुल मौसिकी, मुआदनुल मौसिकी किसने लिखी है? राजा मोहम्मद अली, रजा मोहम्मद, राजा नवाब अली, मोहम्मद करम इमाम, इनमें से कोई नहीं। क्या होगा सही उत्तर? जल्दी से उत्तर दो सब लोग। मुआदनुल मौसिकी ग्रंथ के रचनाकार कौन है? जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी से उत्तर दो सब लोग, क्या हो जाएगा? मुआदनुल मौसिकी किसने लिखी है? जल्दी से उत्तर दो सब लोग, क्या हो जाएगा? देखो लगभग 19वीं सदी की बात है, ठीक है ना। जल्दी से बताओ किसने लिखी? 19वीं सदी में लिखी थी। इनके बारे में विशेष बात यह है कि एक तो इन्होंने कहा कि एक बात बताओ, जब रे उतर सकता है, म आ, ग उतर सकता है, ध नहीं उतर सकता है, तो सापा स्वर क्यों नहीं उतर सकते? ये बात इन्होंने ही कही थी, जिन्होंने लिखी है मुआदनुल मौसिकी, लगभग 19वीं शती में। कब लिखी है? 19वीं शती में रचना की, और इन्होंने 12 स्वरों के अलग अलग नाम बताए इसी ग्रंथ में, मुआदनुल मौसिकी में। किसने लिखी है? मोहम्मद करम इमाम ने। किसने लिखी? मोहम्मद करम इमाम ने लिखी। ठीक है, अगले प्रश्न का उत्तर दो। मारिफुन नगमात ग्रंथ के रचनाकार कौन हैं? मोहम्मद रजा या फिर रजा मोहम्मद अली, राजा मोहम्मद अली, राजा नवाब अली, फ़कीरुल्लाह, या इनमें से कोई नहीं। मारिफुन नगमात बताओ जल्दी से, तो पूछा गया प्रश्न है, जल्दी से उत्तर दो सब लोग, क्या हो जाएगा? जल्दी जल्दी बताओ। मारिफुन नगमात ग्रंथ के रचनाकार कौन है? जल्दी से उत्तर दो सब लोग, क्या हो जाएगा उत्तर? मारिफुन नगमात ग्रंथ के रचनाकार जल्दी बताओ कौन हो जाएंगे?
फटाफट से उत्तर दो सब लोग। कौन हो जाएंगे? देखो सन 1911 में, कब की बात है? सन 1911, जब तक हमारा देश आज़ाद नहीं हुआ था। किसने लिखी? मोहम्मद रजा मत बता देना ना, पटना वाले नहीं है ये। ये कौन है? ये कौन है? लाहौर वाले हैं, राजा नवाब अली। कौन हो जाएंगे? राजा नवाब अली। कहाँ के थे? लाहौर के थे। कहाँ के थे? लाहौर के थे। ये प्रश्न भी आया था इस बार बीपीएससी में, ये प्रश्न पूछा गया है मारिफ उन नगमात किसने लिखी। बहुत सारे बच्चों ने मोहम्मद रजा लगाया, उत्तर गलत हो गया क्योंकि इसका उत्तर राजा नवाब अली था। लोग सोच रहे थे पटना के मोहम्मद रजा ने ये किताब लिखी है, जबकि ये लाहौर के राजा नवाब अली जी की लिखी किताब है 1911 में। ठीक है, चलो अगले प्रश्न का उत्तर दो, क्या हो जाएगा? प्रश्न है भातखंडे जी का जन्म कब हुआ? भातखंडे जी का जन्म 10 अगस्त 1807, 11 अगस्त 1807, 12 अगस्त 1860 या फिर 14 अगस्त 1860 या इनमें से कोई नहीं। क्या होगा सही उत्तर बताओ, जल्दी से उत्तर दो सब लोग, क्या हो जाएगा? कब हुआ भातखंडे जी का जन्म बताओ। हाँ बिल्कुल ठीक बात, बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा उत्तर। भातखंडे जी का जन्म कब हुआ बताओ जल्दी से, जल्दी जल्दी उत्तर दो सब लोग, क्या हो जाएगा? जल्दी से उत्तर दो। भातखंडे जी का जन्म कब हुआ? क्या होगा उत्तर? बिल्कुल ठीक बात, इसका सही उत्तर ए है, 10 अगस्त 1860 में भातखंडे जी का जन्म हुआ। ठीक है, 10 अगस्त 1860। ठीक है, उत्तर हो जाएगा ए। अगले प्रश्न का उत्तर दो सब लोग। अभिनव राग मंजरी किस भाषा में लिखा गया ग्रंथ है? अभिनव राग मंजरी किस भाषा में लिखा गया ग्रंथ है? ये मराठी में लिखा गया है, संस्कृत में लिखा गया है, तमिल में लिखा गया है, इनमें से कोई नहीं, या फिर एक से अधिक। क्या होगा सही उत्तर बताओ जल्दी से। अभिनव राग मंजरी किस भाषा में लिखा गया ग्रंथ है? क्या होगा सही उत्तर जल्दी से बताओ। अभिनव राग मंजरी किस भाषा में लिखा गया ग्रंथ है? क्या होगा सही उत्तर जल्दी से बताओ।
हाँ, ये अगर किसी का गलत होता है तो फिर तो कुछ भी सही नहीं हो सकता, मुझे ऐसा लगता है, और गलत नहीं लगता है। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा। अभिनव राग मंजरी जो कि संस्कृत भाषी ग्रंथ है, किस भाषा में लिखा गया है? संस्कृत भाषा में। पुस्तक है एक और, क्रमिक पुस्तक मालिका, क्रमिक पुस्तक मालिका, छह भाग हैं इसके। एक और पुस्तक है भातखंडे संगीत शास्त्र, भातखंडे संगीत शास्त्र, जो कायदे में था हिंदुस्तानी संगीत शास्त्र, हिंदुस्तानी संगीत शास्त्र, बाद में इसका नाम भातखंडे संगीत शास्त्र पड़ा, चार भागों में। ठीक है, ये सब ग्रंथ किसने लिखे हैं? एक ही व्यक्ति है, कौन? बी सही उत्तर है इसका, संस्कृत। कौन हो जाएगा? ये सब पुस्तकें लिखी गई हैं भातखंडे जी द्वारा, भातखंडे जी के द्वारा लिखी गई पुस्तकें हैं ये सारी पुस्तकें। ठीक है, चलो अगले प्रश्न का उत्तर दो। प्रश्न संख्या है आपकी बीस। राग प्रवेश ग्रंथ के रचनाकार कौन थे? राग प्रवेश ग्रंथ के रचनाकार कौन थे? भातखंडे जी, पलुस्कर जी, ओमकारनाथ ठाकुर जी, इनमें से कोई नहीं या फिर एक से अधिक? क्या हो जाएगा बताओ जल्दी से उत्तर, जल्दी से उत्तर दो। राग प्रवेश ग्रंथ के रचनाकार कौन थे? जल्दी बताओ, क्या हो जाएगा उत्तर? राग प्रवेश ग्रंथ के रचनाकार कौन थे? जल्दी से उत्तर दो सब लोग, क्या हो जाएगा उत्तर? जल्दी से उत्तर दो। राग प्रवेश, जल्दी बताओ। ये जितने भी ग्रंथ आप देख रहे हो, राग प्रवेश बीस भाग थे इसके। कितने भाग?
बीस भाग, राग प्रवेश के बीस भाग, ठीक है। ये सारी पुस्तक किसने लिखी? पलुस्कर जी ने लिखी, ठीक है। कौन हो जाएंगे इन सारी पुस्तकों के रचनाकार? इन सभी पुस्तकों के रचनाकार हो जाएंगे पलुस्कर जी। अगले प्रश्न का उत्तर दो। प्रश्न संख्या है इक्कीस। कह रहा है संगीतांजलि ग्रंथ के रचनाकार कौन? संगीतांजलि पलुस्कर जी, भातखंडे जी, ओंकारनाथ ठाकुर जी, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। बताओ जल्दी क्या होगा। संगीतांजलि किसने लिखी है? जल्दी से उत्तर दो सब लोग, क्या हो जाएगा? संगीतांजलि किसने लिखी है? जल्दी बताओ किसने लिखी? हाँ, सब पलुस्कर जी की, एकदम ठीक कहा। किसकी हैं सब? पलुस्कर जी की हैं, है ना। एक चीज और, संगीतांजलि के अलावा संगीतांजलि, प्रणव भारती, प्रणव भारती, इन दोनों ग्रंथों की रचना एक ही व्यक्ति ने की है और वो है पंडित ओमकारनाथ ठाकुर जी, ठीक है, पंडित ओमकारनाथ ठाकुर जी। अगले प्रश्न का उत्तर दो। इनमें से चतुश्रुतिक स्वर बताना है कौन सा है? सा, प, ध, नी, एक से अधिक। क्या होगा उत्तर? आसान प्रश्न है, दे सकते हो तुम लोग उत्तर। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा। चतुश्रुतिक स्वर इनमें से कौन सा है? जल्दी से बताओ, जल्दी से उत्तर दो सब लोग, क्या हो जाएगा? जल्दी बताओ क्या होगा उत्तर। चतुश्रुतिक स्वर सा म प, चतुश्रुतिक रे ध, त्रिश्रुतिक ग नी, द्विश्रुतिक, ठीक है, ये हो जाएंगे। तो सा और प दोनों चतुश्रुतिक हैं, इसका मतलब सही उत्तर क्या होगा? ई होगा, ठीक है। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? ई हो जाएगा। अगले प्रश्न का उत्तर, राग तरंगिणी में लोचन ने कितने मेल बताए हैं बताओ। राग तरंगिणी ग्रंथ में लोचन ने कितने मेल बताए हैं? दस, बारह, उन्नीस, बाईस। क्या होगा सही उत्तर, या इनमें से कोई नहीं? क्या होगा? राग तरंगिणी में लोचन ने कितने मेल स्वीकार किए हैं? जल्दी से बताओ क्या होगा उत्तर। जल्दी जल्दी उत्तर दो सब लोग, क्या हो जाएगा?
कितने मेल बताए हैं? मेलों को उन्होंने संस्थान कहा है। लोचन ने ना राग तरंगिणी में मेल नहीं कहा, मेल के स्थान पर संस्थान शब्द का प्रयोग किया है। ठीक है, संस्थान शब्द का प्रयोग किया है उन्होंने। कितने मेल माने हैं? बिल्कुल सही बात, बारह मेल माने हैं। कितने? बारह मेल माने हैं। ठीक है, सही उत्तर हो जाएगा इसका बी। अगले प्रश्न का उत्तर कह रहा भाव भट्ट ने अनूप संगीत रत्नाकर में कितने मेल स्वीकार किए? बारह, बीस, उन्नीस, बाईस, इनमें से कोई नहीं। क्या होगा सही उत्तर बताओ जल्दी से। भाव भट्ट ने अनूप संगीत रत्नाकर में कितने मेल स्वीकार किए हैं? जल्दी से उत्तर दो सब लोग, क्या होगा? क्या हो जाएगा उत्तर? भाव भट्ट के अनुसार कितने मेल हैं? बिल्कुल ठीक नहीं है। क्या होगा सही उत्तर? बीस मेल हो जाएंगे। कितने मेल हो जाएंगे? भाव भट्ट ने अनूप संगीत रत्नाकर में बीस मेल माने हैं। कितने माने? बीस। ठीक है, अगले प्रश्न का उत्तर दो। प्रश्न संख्या है आपकी पच्चीस। श्रीकंठ ने अपनी रचना रस कौमुदी में कितने मेल स्वीकार किए? बीस, दस, नौ, बारह, इनमें से कोई नहीं। क्या होगा सही उत्तर बताओ। कितने मेल बताए हैं भाव भट्ट ने अनूप संगीत रत्नाकर में? जल्दी जल्दी उत्तर दो सब लोग, क्या हो जाएगा? भाव भट्ट के अनुसार, सॉरी श्रीकंठ के अनुसार रस कौमुदी में कितने मेल हैं? जल्दी से उत्तर दो सब लोग, क्या हो जाएगा? क्या होगा सही उत्तर? जल्दी से बताओ। बिल्कुल ठीक बात, ये वो व्यक्ति हैं जिन्होंने मेलों की संख्या सबसे कम बताई, सबसे कम संख्या स्वीकारी। ठीक है, जिन्होंने मेलों की सबसे कम संख्या स्वीकारी है वो इंसान है श्रीकंठ जी। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? नौ। क्या होगा सही उत्तर? नौ। कैसे रहे आज के प्रश्न, पहले मुझे सब लोग ये बताओ। मजा आया? मजा आया सबको प्रश्न करने में? देखो अभी आपके एस्टेट में टाइम है, अगर आप लोग अच्छे से तैयारी करते हो, चाहे पेपर वन की कर रहे हो और चाहे पेपर टू की कर रहे हो, हो सकता है कि पेपर ये लोग टफ करें। कारण है बहुत सारे बच्चों ने एस्टेट भरा है और बीपीएससी की परीक्षा जो है उसमें वैकेंसी उतनी ज़्यादा नहीं है जितनी इस बार लोगों ने एस्टेट की परीक्षा भरी है। पेपर टफ हुआ तो हो सकता है उसको क्वालिफाई करना थोड़ा मुश्किल हो। तैयारी को दुरुस्त करके रखो, बेहतर करके रखो, अच्छे से पढ़ाई करो, ठीक है, अच्छे से थ्योरी तैयार करो, सारी चीज़ें तैयार करके एस्टेट में तब चलो। और साथ ही बीपीएससी की परीक्षा भी अभी टली हुई है, आपके पास दोनों परीक्षाओं के लिए टाइम है, इस टाइम को भुना लो अच्छे से, इस टाइम का फ़ायदा उठा लो, ये टाइम दोबारा नहीं आएगा, यही टाइम है जिससे आपकी तैयारी बेहतर हो सकती है, ठीक है ना। तो अगर आप लोग अपनी तैयारी को बेहतर करना चाहते हो तो देखो मार्च एंड यानी कि 31 मार्च की वजह से मार्च एंड का ऑफ़र चल रहा है जिसमें आपको डबल वैलिडिटी मिल रही है, ठीक है, डबल वैलिडिटी है और वो भी उसके साथ दे रहे हैं ये लोग 80% का डिस्काउंट। हमें पता चला तो हमें लगा बताना ज़रूरी है बालकों को, हमें कल शाम को पता चला कि भाई डबल वैलिडिटी भी ही चल रही है और 80% डिस्काउंट भी चल रहा है, तो सोचा आप लोगों को बता दूं कि भाई 4.0 की तैयारी भी करोगे आप, BPSC 4.0 की तैयारी भी करोगे, ठीक है। कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो डीएलएड या बीएड की तैयारी भी कर रहे होंगे, है ना। कुछ बच्चे ऐसे भी होंगे जो इसके अलावा प्रिंसिपल वगैरह के लिए भी तैयारी कर रहे होंगे। तो ये सारी चीज़ें अगर आप लोग तैयार करना चाहते हो एक ही जगह, तो मैं बता दूं कैसे आप लोग तैयार कर सकते हो। उसके लिए आपको जाना होगा गूगल पर। गूगल पर जाकर आपको सर्च करना होगा अड्डा 24/7। सर्च करोगे पहला ही विकल्प आएगा, इस पर क्लिक कर लेना। क्लिक करोगे तो क्लिक करने के बाद जैसे ऑल कोर्सेज पर जाना, ठीक है ना, हाँ ऑल कोर्सेज पर जाने के बाद स्टेट एग्जाम पे जाना, बिहार पे जाना, लिखा है state paper one paper two, paper one पे क्लिक कर लेना। देखो यहाँ बिहार शिक्षक भर्ती का जो महापैक है 3.0, 4.0, स्टेट पार्ट 1 पार्ट 2 दोनों इंक्लूड होंगे इसके अंदर। STET part 1, STET part 2 और जो 2.0 आ रहा है, ठीक है, उसमें भी आपको लाभ मिल जाएगा। बिहार बीएड डीएलएड, और देखो इसमें first to fifth, A six to eight, nine tenth, eleven twelfth सब के सब, है ना, सारी की सारी चीज़ें आप लोगों को यहाँ पर मिलेंगी। साथ ही सारे सब्जेक्ट्स मिलेंगे डबल वैलिडिटी के साथ। देखो ड्रॉप आउट बहुत बड़ा है इसमें, इतना बड़ा ड्रॉप आउट थोड़ा कम मिलता है, वो भी डबल वैलिडिटी के साथ। अभी होली में चल रहा था, अभी थर्टी फर्स्ट में चल रहा है। बारह प्लस बारह पे क्लिक कर लेना, मतलब दो साल के लिए आपको इसकी वैलिडिटी मिल जाएगी। दो साल बहुत होते हैं, ठीक है ना। कोई भी नया बैच आएगा इसमें इंक्लूड होगा तो वो आपको मिलेगा ही, ठीक है। कैसे ज्वाइन करोगे, Buy Now के ऑप्शन पर क्लिक करना, यहाँ एंटर कूपन कोड पर क्या कर लेना, यहाँ पर डाल लेना आप लोग वाई सेवन फोर ज़ीरो। जैसे इसको अप्लाई करोगे ये सत्रह सौ उनसठ रुपये में दिख रहा है, ये और डिस्काउंट मिल सकता है अगर कॉइन अप्लाई करोगे तो। कैसे अप्लाई करोगे कॉइन, मैं बता दूं। अगर आपको 80% डिस्काउंट चाहिए, अगर डिस्काउंट 80% चाहिए तो क्या करना, अड्डा 24/7 का करना ऐप डाउनलोड, ठीक है। ऐप पर जाकर कॉइन लगाना प्लस वाई सेवन फोर ज़ीरो, दोनों लगाओगे तो 80% डिस्काउंट मिल जाएगा और डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। तो काफ़ी फ़ायदा हो सकता है आपको इसमें। और साथ ही इसमें सारे बैचेस भी इंक्लूड हैं, तो अलग से कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। वैलिडिटी भी पूरी दो साल की होगी, दो साल बहुत होते हैं, पहले एक साल की, अब दो साल की हो जाएगी, ठीक है। तो चलिए मिलेंगे आप लोगों से शाम को सात बजे, यहीं पर बात होगी, फिर से प्रश्न होंगे, वन लाइनर्स कराऊंगी शाम को सात बजे, वन लाइनर्स होते हैं इस टाइम पे मैं आप।